बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एटॉमिक स्ट्रक्चर का जो चैप्टर है बेटा पीएफसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग वो चैप्टर नंबर टू है और इसमें जो चीज़ें मौजूद हैं वो first year chemistry chapter number three और फोर के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड है। जैसे concept of orbitals, electronic configuration, discovery and properties of proton. तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और ऊपर वाला जो टॉपिक है क्वांटम नंबर और शेप्स ऑफ ऑर्बिटल, ये एक अलग चैप्टर में और बकिया चीज़ें अलग है। मतलब थ्री और फोर का जो चैप्टर है वो पूरा मिला करके इन्होंने बनाया, ठीक है। एटॉमिक स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम देखेंगे इन टॉपिक्स के अकॉर्डिंग आपको आना क्या चाहिए, discovery and properties of positive rays. तो हम शुरू भी वहीं से करते हैं। पॉजिटिव रेस को कैनाल रेस के भी नाम से कहा जाता है या कैनाल रेस एक्सपेरिमेंट के भी नाम से discovery of discovery of positive rays को भी कहा जाता है। इसमें क्या किया गया, वही डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट किया गया जो कि डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए किया गया था, लेकिन यहाँ पर जो कैथोड ली गई ये परफोरेटेड कैथोड ली गई, ठीक है, और ये रहा एनोड, ये हमने कनेक्ट कर दिया किससे, हाई वोल्टेज सोर्स से। यहाँ पर मैंने क्या लगा दिया, वैक्यूम पंप लगा दिया, जिसकी वजह से अंदर का जो प्रेशर है वो क्या हो सकता है, रिड्यूस्ड हो सकता है, ठीक है। अब जब हमने high voltage of electricity pass की, तो high voltage of electricity pass होने से कैथोड से रेज निकली और वो किसकी तरफ जाके स्ट्राइक करती हैं, एनोड की तरफ जाके स्ट्राइक करती हैं। इन रेज को हम क्या कह रहे थे, कैथोड रेज कह रहे थे। लेकिन देखा ये गया कि जब कैथोड को परफोरेटेड बनाया गया तो कुछ रेज अपोजिटली ट्रैवल करती हुई नज़र आई जो कि आपके पास कैथोड से पीछे की तरफ जा रही थी, ठीक है। तो कैथोड की डायरेक्शन ये थी आपके पास, जबकि ये आपके पास क्या है, कैथोड से रिवर्स जा रहे थे। तो ऑब्वियसली सी बात है, एक की मूवमेंट इस तरफ है, दूसरे की मूवमेंट इस तरफ है, मतलब they have the dissimilarities. तो हमने ये कहा कि हम चेक करते हैं कि ये भी उसी तरह से पार्टिकल्स प्रोड्यूस होते हुए नज़र आ रहे हैं जैसे कि कैथोड और एनोड के दरमियान में कैथोड रेज प्रोड्यूस हो रहा है। अब इनकी प्रॉपर्टीज़ देखते हैं, हो सकता है शायद ये वाली कुछ रेज पीछे की तरफ ट्रैवल होना शुरू हो गई हो, तो हमें तो प्रॉपर्टीज़ जब हम चेक करेंगे तो हमें क्लैरिफाई होगा क्या है ये जो रेज़ हैं ये कौन सी रेज़ है। तो प्रॉपर्टीज़ को जब चेक किया गया तो वो तमाम के तमाम एक्सपेरिमेंट जो कि कैथोड रेज़ के लिए किए गए थे एनोड पर अप्लाई किए गए। सबसे पहले देखा यह गया कि इनका मास है कि नहीं, इनका मोमेंटम है कि नहीं है।
उसके लिए हमने क्या किया, पैडल व्हील एक्सपेरिमेंट किया। पैडल व्हील एक्सपेरिमेंट में इस तरह से बहुत ही लाइट एक व्हील इन्होंने रखा और लाइट व्हील मूव कर सकता है। जब भी इससे कोई भी पार्टिकल टकराएगा, चाहे लाइट से लाइट पार्टिकल भी टकराए, तो ये क्या करेगा, मूव करेगा। जब पैडल व्हील को हमने यहाँ पर रखा तो पैडल व्हील रोटेट होना शुरू हो गई। तो पैडल व्हील की रोटेशन हो रही है, जो कि क्लैरिफाई करता है कि जो भी पार्टिकल पीछे मूव कर रहा है, it has mass, it has momentum and it is moving with velocity. सही है। तो मास है और वेलोसिटी से मूव करेगा तभी तो उसके अंदर मोमेंटम है, और मास है मोमेंटम है तो मतलब वेलोसिटी भी होगी उस ऑब्जेक्ट की। फिर उसके बाद ये देखा गया कि इसके ऊपर चार्ज है कि नहीं। तो चार्ज है कि नहीं, इसके लिए हमने अप्लाई की, इसके लिए आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दी, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव फील्ड के अंदर ये किस तरफ डाउन, किस तरफ डिफ्लेक्ट हो गया, नेगेटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट हो गया। जिसके बाद हमने ये कहा कि it is deflecting towards the negative plate, deflected towards negative plate, जिसके इस बात की हंड्रेड एंड वन परसेंट clarification हो गई कि इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज नहीं है बल्कि कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। कौन सा चार्ज है बेटा, पॉजिटिव चार्ज है इनके ऊपर, तभी ये किसकी तरफ मूव कर रही हैं, नेगेटिव चार्ज की तरफ। फिर हमने ये देखा है कि कोई भी चार्ज जब मूव करता है तो आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है। कोई भी पॉइंट चार्ज अपने आसपास क्या जनरेट करता है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है। तो अगर ये भी मूवमेंट कर रहे हैं चार्जेस तो इनके आसपास भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही होगी। तो जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है तो इसके आसपास अगर मैं मैग्नेट लेकर के आऊँगा तो मैग्नेट में जाने के बाद इस रेस का जो पाथ है ये क्या होगा, डिफ्लेक्ट होगा, चेंज होगा, हल्का सा तो डिस्टर्ब होगा। तो मैंने क्या किया, एक तरफ नॉर्थ पोल अप्लाई किया और दूसरी तरफ साउथ पोल अप्लाई किया। सही है, अगर नॉर्थ की तरफ जाना चाहेंगे तो नॉर्थ की तरफ डिफ्लेक्शन नज़र आएगी, साउथ की तरफ जाना चाहेंगे तो साउथ की तरफ डिफ्लेक्शन। तो हमने बेसिकली ये कहा कि इनके पाथ में डिफ्लेक्शन आई, ये कहीं पर भी क्लैरिफाई नहीं है कि नॉर्थ की तरफ मूव कर गए, साउथ की तरफ मूव कर गए, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ। बस सिर्फ बात क्या समझ आई कि they show the deflection towards the magnet. It means कि ये मूव कर रहे हैं चार्ज और इनके आसपास क्या मौजूद है, मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है। ये वाली बात क्लियर हो गई। फिर हमने देखा कि इनके ऊपर चार्ज कितना है, तो चार्ज आपके पास जो भी है वो निकाला, फिर उनका मास हमने निकाला और फिर हमने चार्ज टू मास रेशो निकाला। चार्ज टू मास रेशो हमें ऑलवेज डिफरेंट, हर बार डिफरेंट हमें मिला, हर बार ही डिफरेंट मिला।
क्यों हर बार डिफरेंट मिला? Basically charge to mass ratio electron का सेम रहता है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पर हमेशा चार्ज होता है one point six exponent minus nineteen coulomb और हमेशा उसका मास सेम रहता है। लेकिन यहाँ पर अगर फॉर एग्जांपल पॉजिटिव चार्ज आ जाए लिथियम के ऊपर, सोडियम पर भी पॉजिटिव वन चार्ज आ जाए, पोटेशियम पर भी पॉजिटिव वन चार्ज आ जाए, रूबिडियम पर भी पॉजिटिव वन चार्ज आ जाए, है चार्ज सब पर one point six exponent minus nineteen coulomb, जो कि अभी यहाँ पर एल आई प्लस जनरेट हुआ, बाद में एन ए प्लस जनरेट हुआ, बाद में के प्लस पोटेशियम डाला तो के प्लस जनरेट हुआ, फिर रूबिडियम जनरेट हो गई आपके पास, रूबिडियम आयन जनरेट होगा अंदर। तो हर बार तमाम पार्टिकल के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज सेम है तो इसका हरगिज़ मकसद ये नहीं होता कि उनका मास भी सेम हो। तो अंदर जो गैस पड़ी हुई है, ये सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है एमसीक्यूज़ का, वो ये कि charge to mass ratio of a positive rays is always different. तो इसकी स्टेटमेंट क्या है कि if a substance contain a same charge, contain a same positive charge, then always it must contain a different mass value. हमेशा पॉजिटिव चार्ज अगर आप सेम कर भी दो तो इन सब का मास क्या होगा, आपस में सबका मास डिफरेंट होगा। तो जब जब आप इस चार्ज के लिए चार्ज टू मास रेशो निकालोगे, इसके लिए चार्ज टू मास रेशो, इसके लिए, उसके लिए, हमेशा चार्ज टू मास रेशो क्या मिलेगा, डिफरेंट। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि चार्ज टू मास रेशो किस पर डिपेंड कर रहा है, depends upon material filled in tube, fill in discharge tube कह लो, फिल इन ट्यूब, वो मटेरियल जो कि अंदर प्लेस किया गया है उस पर बेसिकली आपके पास क्या कर रहा है, ये बेस कर रहा है। तो दो पॉइंट इसके सबसे ज़्यादा एमसीक्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये कि इनका आपके पास जो है charge to mass ratio different होता है या सेम रहता है, और चार्ज टू मास रेशो किस पर डिपेंड करता है, बेसिकली उस मटेरियल पर जो कि इस जिस चार्ज ट्यूब के अंदर क्या है आपके पास मौजूद है। इनके दूसरे नाम क्या है, किससे प्रोड्यूस्ड होते हैं आपके पास, डिफ्लेक्ट करते नहीं करते, ये सारे पॉइंट वाइज और मजीद आ सकते हैं। तो discovery and properties of positive rays हमने डिस्कस किया। उसके बाद प्लांक्स क्वांटम थ्योरी, एक थ्योरी है जिसको हम कहते हैं प्लांक्स क्वांटम थ्योरी। ये थ्योरी क्या कहती है, atom neither absorb nor release energy in an arbitrarily quantity, comma, It always a fixed value. Atom neither absorb nor release energy in an arbitrary quantity. It always a fixed value, minimum a quanta or its multiple. That have energy H into nu. एक एटम कभी भी ना तो एनर्जी अब्जॉर्ब करता है और ना ही रेडिएट करता है अनलिमिटेड क्वांटिटी में, हमेशा वो फिक्स क्वांटिटी में एब्जॉर्ब करता है। बेसिकली तौर पर कम अज़ कम भी वो जो एक एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा वो एक पैकेट ऑफ फोटॉन होगा जिसके अंदर एनर्जी होगी एच इंटू न्यू, या उसके मल्टीपल टाइम्स फोटॉन को वो क्या कर सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है। जैसे टू फोटॉन, थ्री फोटॉन, थ्री चार, फोर फोटॉन। तो एक फोटॉन में एनर्जी कितनी है, एक फोटॉन में एच इंटू न्यू। तो जब वो दो फोटॉन करेगा तो एक और एक एच इंटू न्यू मतलब two H into nu absorb कर रहा है। अगर एक और एक फोटॉन एब्जॉर्ब करेगा तो थ्री एच इंटू न्यू हो जाएगा। अगर एक और एक फोटॉन एब्जॉर्ब करेगा तो फोर एच इंटू न्यू हो जाएगी उसकी एनर्जी। सही है। तो energy neither absorb nor radiate energy in an arbitrarily quantity, it is always fixed. और हमेशा एनर्जी किसके बराबर होगी, E is equals to H into nu के बराबर, या फिर E is equals to N times multiple of H into nu. ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर हो गई, N times multiple of H into nu, इसमें कोई मसला नहीं है। E is equals to H into nu या फिर E is equals to N times H into nu हो गया आपके पास। अच्छा जी, और ये एच इंटू न्यू किसके अंदर एनर्जी होती है, कम से कम भी एक क्वांटा जो आपके पास होता है उसमें ये एनर्जी मौजूद होती है। मतलब energy packet that is called as photon, जिसके अंदर एनर्जी कितनी होती है, वन क्वांटा, और वन क्वांटा किसके इक्वल होता है, एच इंटू न्यू के equal. Two quanta two H into nu, three quanta three H into nu. H यहाँ पर क्या है, प्लांक्स कांस्टेंट। जिस भी इक्वेशन में एच लिखा हुआ नज़र आ जाए ना, मतलब वो थ्योरी हमें ये बताती है पार्टिकल नेचर ऑफ एटम के बारे में। और जिस भी एटॉमिक थ्योरी के अंदर या एटम से रिलेटेड थ्योरी के अंदर एच नहीं आ रहा, मतलब वो बताता है कि atom wave nature of atom को एक्सप्लेन करता है। तो एटॉमिक नेचर ऑफ एटम यानी मैटरलिस्टिक नेचर ऑफ एटम या मैटर है एटम का मैटर मैटरियलिस्टिक नेचर को एक्सप्लेन करना है तो उसकी इक्वेशन में एच ज़रूर आपको दिखाई देगा। न्यू क्या है यहाँ पर, फ्रिक्वेंसी ऑफ रेडिएशन। अब इसमें से कौन सा सवाल अहम है, एक तो इसकी इक्वेशन अहम है, तो सही है। उसके बाद एक क्वांटा के अंदर कितनी एनर्जी होती है, इसकी स्टेटमेंट अहम है, और या इसकी स्टेटमेंट दे करके इसकी थ्योरी का नाम पूछा जा सकता है, या इक्वेशन दे करके आपके पास थ्योरी का नाम पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर आपके पास लर्निंग ऑब्जेक्टिव था define the photon as a unit of radiation energy. तो हमने यहाँ पर प्लांक्स क्वांटम थ्योरी की मदद से यही बताया कि एनर्जी एब्जॉर्ब या रेडिएट होती है किसी भी एक एटम से is in form of small packets that contain energy that is equals to at least one quanta. और एनर्जी कम अज़ कम भी आपके पास जो एब्जॉर्ब या रेडिएट होगी वो इसके मल्टीपल टाइम्स एब्जॉर्ब या फिर रेडिएट होगी। नेक्स्ट टॉपिक है कॉन्सेप्ट ऑफ, उसके बाद use the Aufbau principle, Pauli's exclusion principle, Hund's rule. ये describe the hydrogen atom using a quantum theory. Hydrogen atom using a quantum theory को अगर हम कहें तो इसको अभी आगे चलकर देखते हैं कि ये हाइड्रोजन एटम को हम क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। बेस चलो देखो मैं बता रहा हूँ, क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग जो आपके पास हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन का शेल कहाँ पड़ा हुआ है? फर्स्ट शेल के अंदर आपके पास इसका इलेक्ट्रॉन मौजूद है और पहला इलेक्ट्रॉन मौजूद है। तो यहाँ से जो आपके पास एनर्जी, आप ये इलेक्ट्रॉन फॉर एग्जांपल एक्साइट करके किसी दूसरे शेल में चला गया। अब वो जब वहाँ से वापस आएगा तो वहाँ पर से वापस आते हुए वो क्या करेगा, एनर्जी को रिलीज़ करेगा, और वो जो एनर्जी को रिलीज़ करेगा वो होगी एच इंटू न्यू के इक्वल। किसके इक्वल होगी? एच इंटू न्यू के इक्वल। या फिर आपके पास इसके मल्टीपल टाइम्स ही होगा, इससे ना तो ज़्यादा हो सकता है ना ही कम, मतलब आर्बिट्ररी क्वांटिटी में नहीं होता। तो यहाँ पर सिर्फ समझाया जाता है कि सिंपलेस्ट एटम आप ले लो हाइड्रोजन, और उस हाइड्रोजन एटम में भी जब दूसरे शेल से या कहीं से भी आपके पास इलेक्ट्रॉन आता है, आर्बिट्ररी क्वांटिटी का मकसद है अनफिक्स क्वांटिटी।
आर्बिट्री क्वांटिटी मतलब
जैसे फिक्स है ना 1.6 एक्सपोनेंट माइनस नाइनटीन कूलम, आर्बिट्ररी का मकसद कभी 1.6 हो, कभी 1.2 हो, कभी 1.4 हो, कभी एक्सपोनेंट माइनस वन हो, कभी 3 हो, कभी 4। This is arbitrary quantity, ठीक है। उसके बाद कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल में जानेंगे तो आपको कहा जा रहा है कि कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल में डिस्टिंग्विश, इसका लर्निंग ऑब्जेक्टिव में भी आपके पास कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल ही मौजूद है। तो पहले तो हम देखेंगे शेल, सब शेल, फिर जाएंगे ऑर्बिटल की तरफ और फिर फॉर्मूलाज उसके देखेंगे जिससे सवाल आएंगे आपके, ठीक है। तो वैसे सेकेंड ईयर केमिस्ट्री में तो इसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा पक्का हो चुका होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे शेल्स की, और वो शेल्स कौन से होते हैं, वो होता है के शेल, दूसरा होता है एल शेल, तीसरा होता है एम शेल, फिर N shell and so on, इस तरह से चलता जाएगा, सही है। के शेल के लिए जो एन है वो बराबर होता है वन के, एल शेल के लिए एन जो है वो बराबर होता है टू के, एम शेल के लिए एन जो बराबर होता है वो होता है थ्री के, और फोर्थ या एन शेल के लिए एन की वैल्यू किसके बराबर होती है, फोर्थ के। तो इसलिए हम इसे first shell, second shell, third shell और फोर्थ शेल भी कहते हैं। सबसे कम एनर्जी के शेल की होती है और उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन्स की होती है, उससे ज़्यादा एनर्जी एल शेल की होती है और उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन्स की होती है, एम शेल की उससे ज़्यादा एनर्जी होती है और उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी होती है। एक शेल को बेसिकली तौर पर कौन क्रिएट करता है, इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट करते हैं। The path that is generated by the electron during the movement around the nucleus of an atom, that path is actually called as shell. वो पाथ या वो रास्ता जो कि एक एटम के इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन के घूमने से इलेक्ट्रॉन बना देता है, उस रास्ते को या उस पाथ को हम क्या बोलते हैं, शेल कहते हैं। सही है। शेल के बाद दूसरी जो चीज़ होती है वो क्या होती है आपके पास, सब शेल्स। सब शेल्स कितने हैं, चार हैं। पहले शेल में सिर्फ एस होता है, दूसरे शेल में एस और पी होता है, तीसरे शेल में एस पी और डी है, और चौथे शेल में एस पी डी और एफ सब शेल्स आपके पास मौजूद है। ठीक है, तो एस पी डी और एफ सब शेल्स आपके पास मौजूद हैं। यहाँ तक बात क्लियर, इसमें कोई मसला नहीं है। तो हमने शेल्स की बात कर ली, सब शेल्स की बात कर ली। अब नेक्स्ट जो चीज़ है बेटा, that is orbitals, that are orbitals. S sub shell में कितने ऑर्बिटल होंगे, बस एक। एल सब शेल के एल शेल के अंदर कितने ऑर्बिटल होंगे, एस सब शेल में एक ही ऑर्बिटल होता है और पी सब शेल में टोटल तीन ऑर्बिटल्स आपके पास मौजूद हैं। तो के शेल में चूँकि एक ही आपके पास सब शेल है that is S, और उसमें एक ही ऑर्बिटल होता है, तो मैं लिख सकता हूँ कि एक ही ऑर्बिटल है। एल सब शेल के अंदर, एल शेल में दो सब शेल हैं एस और पी, तो एस की वजह से एक ऑर्बिटल होगा और पी की वजह से तीन ऑर्बिटल, तो टोटल कितने हो गए, four orbitals are present in L shell. M shell में एक ऑर्बिटल तीन, तीन और एक चार हो गए, और डी के पाँच, तो पाँच चार नौ, तो one plus three plus five, total कितने ऑर्बिटल्स हो गए, नाइन ऑर्बिटल। एन शेल के लिए कितने हो गए, one plus three plus five plus seven, तो वन प्लस थ्री कितने हो गए, फोर, फोर और फाइव कितने हो गए, नाइन, नाइन और सेवन कितने हो गए आपके पास, सिक्सटीन हो गए। कितने ऑर्बिटल्स हो गए, सिक्सटीन ऑर्बिटल। तो मतलब अगर एमसीक्यू इस तरह से आ जाए कि एन शेल में टोटल कितने ऑर्बिटल होते हैं, सिक्सटीन होते हैं। के शेल में कितना होता है आपके पास, एक ही होता है। एल शेल में कितना ऑर्बिटल होता है, चार होता है। एम शेल में कितना होता है, नौ ऑर्बिटल। समझ आ गई बात। अगर एमसीक्यू इस तरह से आ जाए कि एम शेल के अंदर जो ऑर्बिटल मौजूद है डी, उसके कितने ऑर्बिट, एम शेल के अंदर जो सब शेल है that is D, उसके कितने ऑर्बिटल हैं।
पाँच।
देखो ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स पूछे या ऑर्बिटल पूछे, वो किसी भी शेल के अंदर हो, उसका आंसर आपके पास सेम रहता है। अब अगर फॉर एग्जांपल सवाल इस तरह से हो कि के शेल के अंदर जो डी सब शेल होगा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे,
डी दस।
मैंने पूछा था के शेल में जो डी सब शेल होगा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे। के शेल में तो डी होता ही नहीं है, सिर्फ एस होता है, पी और डी तो होता ही नहीं, तो जीरो इलेक्ट्रॉन्स हो गए ना।
हाँ।
के शेल के अंदर आपके पास डी सब शेल होता ही नहीं, जब डी सब शेल नहीं होगा तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं होंगे। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब आपकी जो सिंध बोर्ड की किताब है और जो फर्दर और मज़ीद बुक्स हैं उनके अंदर कुछ फार्मूलाज लिखा हुआ है। जो सिंध बोर्ड की किताब में आपके पास पेज नंबर 107 पर आपको ये फार्मूला लिखा हुआ मिलता है। तो पेज नंबर 107 पर तीन चार फार्मूलाज है। सबसे पहला तो ये फार्मूला है कि एक शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, अगर हम वो कैलकुलेट करना चाहते तो हम कैसे करेंगे। पहले एक स्टेप मैं और यहाँ पर करना चाहूँगा। एक ऑर्बिटल में एक ही इलेक्ट्रॉन आ, दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, तो के शेल में कितने ऑर्बिटल हो गए, एक ऑर्बिटल, तो इलेक्ट्रॉन्स ऑफ शेल, पूरे पूरे शेल के इलेक्ट्रॉन्स की बात की जाए तो क्योंकि के शेल में एक सब शेल है that is S, और उसमें एक ही ऑर्बिटल है, तो के शेल के अंदर सिर्फ एस में ही दो इलेक्ट्रॉन आ सकेगा। एल शेल में टोटल दो एस में आएंगे, छः पी में, तो टोटल टू प्लस सिक्स मतलब eight electrons can be present, ठीक है। एम शेल में टोटल आपके पास नाइन ऑर्बिटल है, हर में दो दो इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है। तो एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन चले गए, पी ऑर्बिटल में छः चले गए, डी में आपके पास दस चलेगा, तो टोटल कितना हो गया आपके पास एटीन इलेक्ट्रॉन हो गए। जितने ऑर्बिटल होते हैं उसके डबल होते हैं। एन शेल के अंदर एस पी डी और एफ सब शेल है, तो एस सब शेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन जाएगा, पी में छः जाएगा, डी में दस इलेक्ट्रॉन जाएगा और एफ में फोर्टीन इलेक्ट्रॉन आपके पास चले जाएंगे। तो टोटल कितने हो गए आपके पास, थर्टी टू इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। चलो तो इलेक्ट्रॉन समझ आ गए। अब आपसे डायरेक्टली सवाल अगर ये पूछा जाए कि भाई ये बताइए कि किस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स इन अ शेल, और शेल का दूसरा नाम होता है एनर्जी लेवल्स। तो डायरेक्टली आपसे ये पूछा जाए कि किस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो ये किस कैसे बताओगे, एक फॉर्मूला होता है that is two N square, उससे बताओगे। जैसे कि अगर मैं बात करूं के शेल की, तो के के लिए एन की वैल्यू क्या होती है, वन, तो इसके लिए टू एन स्क्वायर लगाओ फार्मूला, तो टू मल्टीप्लाई बाय वन का स्क्वायर, आंसर क्या आएगा इसका, वन का स्क्वायर वन, टू से मल्टीप्लाई होगा तो टू, मतलब पहले शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो। <clears throat> एल शेल फार्मूला अप्लाई करो, टू एन स्क्वायर, के के लिए एल, एल के लिए एन की वैल्यू क्या होती है, टू, तो यहाँ पर टू मल्टीप्लाई बाय टू का स्क्वायर, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा क्या हो गया, एट इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं किस किस शेल में, एल शेल में। मतलब जो हमने अभी काउंट किया वो डायरेक्टली फार्मूले से निकल रहा है। इसी तरह से एन शेल में अगर निकालूँ तो थ्री, तो थ्री टू थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। और अगर एम शेल में एन शेल में निकालूंगा तो एन की जगह फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू इलेक्ट्रॉन हो जाएगा आपके पास। तो जो फॉर्मूला है that is two N square, ये किस काम के लिए इस्तेमाल होता है, किसी भी एक शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स टोटल आ सकते हैं, या कोई भी एक शेल बनाता है कितने इलेक्ट्रॉन मिल करके। असल जुमला ये है कि, कि कोई भी एक शेल आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन मिल करके बनाएंगे। तो M sub shell is form by eighteen electron, N sub shell is form by thirty two electron, L sub shell is form by eight electron and K sub shell is K shell sorry N shell is form by thirty two electron, M shell is form by eighteen electron, L shell is form by eight electron and K shell is form by two electron. Basically what is shell, वो रास्ता या वो पाथ जो कि न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स के घूमने से बनता है, उस रास्ते को हम क्या कहते हैं, उस पाथ को हम क्या कहते हैं, शेल्स कहते हैं, ठीक है, या जिसे हम एनर्जी लेवल्स कहते हैं। अब दूसरा फॉर्मूला होता है that is called as two L plus one. अब ये किस काम के लिए इस्तेमाल होता है, two L plus one, number of orbitals in each sub energy levels, number of orbitals in each sub energy level. Energy level shell को कहते हैं, सब एनर्जी लेवल सब शेल को कहते हैं, मतलब एस पी डी और एफ।
क्या क्या बनाऊँ? हम्म, क्या बनाऊँ?
जी अगर बात की जाए number of orbitals in each sub energy level की बात की जाए, मतलब सब शेल्स की अगर बात की जाए, तो उसके लिए जो फॉर्मूला होता है बेटा वो होता है टू एल प्लस वन का। अब एक होता है आपके पास एजीमुथल क्वांटम नंबर, और एजीमुथल क्वांटम नंबर को हम एल से लिखते हैं। एस के लिए एल की वैल्यू होती है ज़ीरो, पी के लिए एल की वैल्यू होती है वन, डी सब शेल के लिए एल की वैल्यू होती है टू और एफ सब शेल के लिए एल की वैल्यू क्या होती है थ्री। तो number of orbital in each sub energy level, मतलब एक ऑर्बिटल के अंदर, सॉरी एक सब शेल में कितने ऑर्बिटल्स मौजूद होंगे ये आपको बताना है। जैसे कि एस का सब शेल है उसमें कितने ऑर्बिटल होंगे आपको ये बताना है, एक ही होता है, फॉर्मूले से चेक करते हैं। एल की वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो टू ज़ा ज़ीरो प्लस वन कितना आ गया, एक ही ऑर्बिटल होता है। नेक्स्ट पी सब शेल में कितने ऑर्बिटल होंगे, एल की वैल्यू वन हो गई तो वन यहाँ रख दिया, टू वन ज़ा टू प्लस वन कितना हो गया, थ्री ऑर्बिटल हो गए। अगर डी सब शेल की बात की जाए तो डी में आपके पास क्या होगा, टू रखेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस वन क्या हो जाएगा, फाइव ऑर्बिटल, तो इसीलिए डी सब शेल में फाइव ऑर्बिटल होते हैं। और एफ के लिए क्या करेंगे, एफ के लिए हम यहाँ पर पुट करेंगे थ्री, तो थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन कितना हो गया, सेवन, तो सेवन ऑर्बिटल्स आपके पास हो गए। यहाँ तक बात क्लियर। तो number of orbitals in each sub energy level या सब शेल का आंसर क्या हो गया, ये भी आपके पास निकल गया। अब एक और एक फॉर्मूला होता है that is called as two L plus two two L plus one, मतलब इसको भी हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं। Maximum number of electrons that can present in each energy sub level. देखो एल की वैल्यू जब भी आ जाएगी ना तो सब शेल की बात होगी, और एन की वैल्यू जब जब आएगी ना तो शेल की बात होगी। तो अगर उस वक्त याद ना आए कि शेल की बात हो रही है सब शेल, देखना एन की बात हो रही है या एल की वैल्यू बात हो रही है। तो एल का मकसद है आपके पास सब शेल एस पी डी एफ, और एन का मकसद होता है सिर्फ शेल, मतलब एनर्जी लेवल्स। अब ये है कि आपके पास number of electrons in each sub energy level मतलब सब शेल, मतलब किसी भी एक सब एनर्जी लेवल में या सब शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला है two two L plus one. यहाँ तक बात क्लियर। अब हमने कहा कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे एस सब शेल में, मुझे कैलकुलेट करके दिखाओ। तो टू और टू, और एस की जगह रखा हमने ज़ीरो, एल की जगह हमने रख दिया ज़ीरो प्लस वन, तो two one two zero zero plus one, one हो गया, वन टू ज़ा टू, तो टोटल एस सब शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो। पी सब शेल में देखेंगे फॉर्मूला होता है बेटा टू अंदर टू, एल की जगह पर पी के लिए क्या रखेंगे हम, वन रखेंगे, प्लस वन हो गया, टू वन ज़ा two plus one three, three two ज़ा क्या हो गया सिक्स।
तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए?
हाँ सिक्स।
सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आ गए। डी सबशेल में देखेंगे फॉर्मूला है that is to, अंदर टू, एल की जगह हम रख देंगे यहाँ पर टू प्लस वन, क्योंकि पी के लिए एल की वैल्यू टू होती है, तो two to the four plus one five, five to the ten electrons हो गए। यहाँ तक बात क्लियर। और इसी तरह से एफ के लिए आपके पास निकलेगा फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स।
फोर्टीन।
ठीक है जी, यहाँ तक बात समझ आ गई। अभी ये कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल चल रहा है, ठीक है, ये concept of orbital continue, distinguish among the principal energy level, sub energy level and the atomic orbitals. Energy level, sub energy level, atomic orbitals. इन्हीं ऑर्बिटल्स को हम क्या कहते हैं? अटोमिक कहते हैं या अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहते हैं। इन्हीं ऑर्बिटल्स को हम क्या कहते हैं? एस के अंदर जो ऑर्बिटल है, पी के अंदर जो ऑर्बिटल है, डी के अंदर जो ऑर्बिटल है और एफ के अंदर जो ऑर्बिटल्स हैं, ये सारे क्या कहलाते हैं आपके पास? अटोमिक ऑर्बिटल। क्या कहलाते हैं? Atomic orbital. अच्छा, P X, P Y, P Z आपस में एक दूसरे के लिए क्या कहलाते हैं? Degenerated orbital. D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, D Z square क्या कहलाते हैं आपस में एक दूसरे के लिए? Degenerated orbital. तो अटोमिक अनहाइब्रिड कह लो या अटोमिक आपके पास अटोमिक ऑर्बिटल क्या होता है? अनहाइब्रिड ऑर्बिटल्स होता है, वो हाइब्रिडाइजेशन में उस वक्त तक हिस्सा नहीं लेता। सही है। अटोमिक और अनहाइब्रिड ऑर्बिटल ही हाइब्रिडाइज होकर के हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स बनाते हैं। ठीक है। तो there is a difference between atomic and hybridise orbitals. Atomic orbital S P D F को बोलते हैं, हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल एस पी होता है, एस पी टू होता है, एस पी थ्री होता है, डी, आपके पास D two S P two होता है, D two S P three होता है, D three S P three होता है, D four S P three होता है आपके पास। ये सारे आपके पास हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल्स होते हैं। अटोमिक ऑर्बिटल अकेला होता है, हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल ऑर्बिटल्स को मिलाने से बनते हैं और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिटल्स मिलाएंगे तो बनेगा। सिमिलर ऑर्बिटल्स अगर मिलते हैं तो आपके पास हाइब्रिडाइजेशन नहीं होती। सही है। जैसे कि P X, P Y, P Z सिर्फ आपस में नहीं मिल सकते, हाइब्रिडाइजेशन नहीं होगी। हाइब्रिडाइजेशन होने के लिए दो अलग अलग तरह के ऑर्बिटल्स का होना ज़रूरी है। अब बोलोगे सर पी एक्स और पी वाई तो दो अलग अलग तरह के ऑर्बिटल हो गए, तो बेटा डी जनरेटेड ऑर्बिटल्स भी तो आपस में डिफरेंट होते हैं, लेकिन यहाँ पर उसकी बात नहीं की जा रही। मतलब दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्बिटल्स होने चाहिए आपके पास, नहीं दो अलग आपके पास जो है ना सबशेल्स वाले ऑर्बिटल्स होने चाहिए।
दो अलग एलिमेंट्स।
मतलब एक एस का है तो दूसरा आपके पास जो है ना जो ऑर्बिटल होना चाहिए वो पी का होना चाहिए, तो हाइब्रिडाइजेशन होगी आपके पास। अच्छा, यहाँ तक बात क्लियर हो गई, समझ आ गई। अब हम शेप ऑफ ऑर्बिटल्स देख लेते हैं। अगर मैं एस सबशेल की बात करूँ तो एस सबशेल का जो शेप होता है वो होता है स्फेरिकल।
हम्म।
एस सबशेल की जो बात है ये कैसा होता है, उसका शेप स्फेरिकल होता है। अब इसके लिए कुछ मज़ीद बातें। एस सबशेल के अंदर ऑल एक्सेस आर प्रेजेंट, तमाम के तमाम एक्सेस क्या होते हैं इसके अंदर मौजूद होते हैं। जितना आपके पास बेटा पॉसिबिलिटी है इस प्लस एक्सिस वाले साइड पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की, बिल्कुल उतनी पॉसिबिलिटी होती है। ये सबशेल है ना एस, इसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो वो दोनों इलेक्ट्रॉन पाए जाने का चांस एक्स पर जितना है वाई पर भी उतना, और जितना वाई पर है उतना जेड पर भी है। तो ऑल एक्सिस पर इलेक्ट्रॉन्स के आपके पास पाए जाने का chance, electrons Position is present, मतलब कहीं पर भी आपको इलेक्ट्रॉन मिल सकता है। So probability of finding electron is maximum at all the axis, या is uniform. Probability of finding electron is uniform कौन से सब शेल में? एस सब शेल के अंदर, ठीक है। There is no nodal plane,
nodal plane मतलब?
बता रहा हूँ। नोडल प्लेन उस वक्त समझ आएगा जब हम पी सब शेल को ड्रॉ करेंगे। अच्छा, इसको हम क्या कहते हैं, इसका नाम हमने रखा है शार्प, क्योंकि इससे, इसमें जब इलेक्ट्रॉन आता है और जो रेडिएशन निकलती है उसको प्रिज्म से पास करें तो शार्प लाइंस हमें ऑब्टेन होती हैं स्पेक्ट्रम में। तो इसका जो नाम है एस वो इसलिए रखवा है क्योंकि इससे जो लाइंस ऑब्टेन होती है, मतलब कोई भी अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन एस सब शेल के अंदर आगे गिरेगा तो शार्प लाइन प्रोड्यूस करता है। पी में आकर के गिरता है तो प्रिंसिपल लाइन प्रोड्यूस करता है, एफ में गिरता है तो फंडामेंटल, और डी में गिरता है तो डिफ्यूज लाइन प्रोड्यूस करता है। तो S stand for sharp, P stand for principal, D stand for आपके पास, अ, डिफ्यूज और एफ स्टैंड फॉर फंडामेंटल, ठीक है। अब हम देखेंगे पी सबशेल। पी सबशेल की अगर बात की जाए तो पी सबशेल के कितने ऑर्बिटल्स हैं? पी सबशेल आपके पास बेटा तीन ऑर्बिटल्स पर कंसिस्ट है, पी वाई, पी एक्स और पी जेड। ये पूरा पी सबशेल है। कौन सा सबशेल है? पी सबशेल। तो पी सबशेल में आपके पास क्या मौजूद है? पी एक्स मौजूद है, पी वाई मौजूद है, पी जेड मौजूद है। ये इसका आपके पास प्लस हाफ पोर्शन, ये नेगेटिव हाफ, ये प्लस हाफ, ये नेगेटिव हाफ, ये प्लस हाफ और ये नेगेटिव हाफ। प्लस हाफ और नेगेटिव हाफ हम किस लिहाज से देते हैं? एक पी एक्स के अंदर एक पी वाई और एक पी जेड है, मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? दो। एक आएगा पॉजिटिव स्पिन में, दूसरा negative spin, positive negative positive और नेगेटिव स्पिन। तो जिस वाले आपके पास जो बेटा आपके पास नोड है ना, उसमें अगर ये वाला इलेक्ट्रॉन होता है तो हम कहते हैं इसमें पॉजिटिव स्पिन वाला इलेक्ट्रॉन है, तो इसलिए इस नोड को क्या नाम दे दो? पॉजिटिव। ये जो पी सबशेल है ना आपके पास, उसमें ये जो ऑर्बिटल है that is P x, इसके दो लोब जिस पॉइंट पर आपके पास कनेक्टेड हैं
इंटरनोड।
उसको हम कहते हैं नोडल, उसको हम कहते हैं नोडल प्लेन। इंटरनोड तो कहते हैं क्योंकि दो नोड्स के दरमियान में, लेकिन हम बोलते हैं क्या इसको? Nodal plane. Nodal plane पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने का चांस ज़ीरो होता है। Probability of finding electron at nodal plane is zero. क्यों ज़ीरो? Because nodal plane पर पॉजिटिव चार्ज अकोमुलेट हुआ होता है, वहाँ पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने का चांस नहीं होता। और नोडल प्लेन से दो नोड्स जो होते हैं ना, किसी भी एक आपके पास ऑर्बिटल ऑफ सबशेल जो है, मतलब ये पी के सारे आपके पास ऑर्बिटल है ना, पी सबशेल के सारे ऑर्बिटल हैं, तो पी सबशेल के सारे ऑर्बिटल के अंदर कितने नोड्स मौजूद हैं? दो दो नोड्स मौजूद हैं। और वो जो दो नोड आपस में जिस पॉइंट पे कनेक्ट होते हैं ये पॉइंट आपके पास क्या कहलाता है बेटा?
नोडल प्लेन
नोडल प्लेन कहलाता है। और नोडल प्लेन पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने का चांस क्या होता है? ज़ीरो।
ज़ीरो।
नोडल प्लेन पर आपके पास इलेक्ट्रॉन नहीं मिलता। और इसको प्लस हाफ और नेगेटिव हाफ हम क्यों क्यों देते हैं इन लोब्स को? क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव स्पिन में इलेक्ट्रॉन होता है और यहाँ पर नेगेटिव स्पिन में इलेक्ट्रॉन होता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। और इससे जो आपके पास लाइन्स जो प्रोड्यूस होंगी वो कौन सी होंगी? प्रिंसिपल्स। डी और वाई जो है ना उसके लिए डिफ्यूज और फंडामेंटल का वर्ड है और उनकी शेप कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए यहाँ पर भी इसने बोला कि आप जो शेप्स है ना वो सिर्फ एस और पी के डिफाइन करें, ठीक है। अच्छा, यूजिंग द ऑफबो, उसके बाद है describe the concept of orbitals हो गया, रेडिएशन का कॉन्सेप्ट हो गया, use the Aufbau principle, Pauli's exclusion principle और Hund's rule, write the configuration of the atom, write the electronic configuration of atom. Electronic configuration तो आती है निकालना करना, ठीक है, उसके लिहाज से पीरियड और ग्रुप जो सेकेंड ईयर में सीखा है उसके अकॉर्डिंग बता दोगे। Use the Aufbau principle, Pauli's exclusion principle, N plus L rule और Hund's rule. Pauli's exclusion principle क्या कहता है बताओ?
हाँ।
इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। इस चैप्टर से ना सिर्फ एक आध एम सी क्यूज आते हैं, जो पॉइंट्स लिखवा रहा हूँ इसी में से एम सी क्यू बन जाएगा। Pauli's exclusion principle, Pauli's exclusion principle की बात बताओ कि what is mean by Pauli's exclusion principle.
कि सब लाइन में ही चलता है। नहीं क्या था कुछ था।
नहीं, इन एन एटम
लोएस्ट वाले में सबसे पहले हुआ।
नहीं, No two electrons can have
set
can have same set of
four quantum numbers.
four quantum numbers. What is quantum number? वो चार नंबर जिसकी मदद से हम इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन को लोकेट कर सकते हैं किसी भी एक सबशेल के अंदर मौजूद ऑर्बिटल में। किस शेल में इलेक्ट्रॉन, किस सबशेल में उस शेल के, और उसमें किस ऑर्बिटल में, और पॉजिटिव स्पिन में या नेगेटिव स्पिन में, ये चार नंबर्स की मदद से हमें पता लगता है। तो फोर नंबर्स पेयर या four numbers that give you the exact position of electron in an atom, that four numbers are called as quantum numbers. ठीक है, पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये कहता है कि दुनिया में जितने भी एटम्स हैं हर एक एटम के अंदर कभी भी किसी भी टाइम पर दो इलेक्ट्रॉन जो आपके पास है इन दोनों के लिए चारों क्वांटम नंबर कभी भी सेम नहीं हो सकता। Always the four quantum numbers will be different. तो हम क्या पढ़ रहे थे बेटा, पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल में हमने ये देखा कि उसकी जो प्रिंसिपल की जो स्टेटमेंट है वो ये कि in an atom no two electrons can have the same set of four quantum numbers. मतलब कोई भी एक एलिमेंट का एक एटम है, उसमें आया एक इलेक्-, दो इलेक्ट्रॉन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है, आठ है, हर इलेक्ट्रॉन्स के लिए चार चार नंबर हम लिखते हैं।
वो चारों नंबर कौन से होते हैं? Principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic और स्पिन क्वांटम नंबर। ये चारों के चारों नंबर में से कम अज़ कम भी कोई एक नंबर ज़रूर डिफरेंट होगा दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए। मतलब अगर तीन नंबर दो इलेक्ट्रॉन के लिए सेम होगा तो एक तो लाजमी डिफरेंट होगा हर हाल में। तो इसलिए हम कहते हैं कि no two electrons can have the same set of four quantum number. मतलब जो पूरा सेट है चार नंबर का क्वांटम नंबर का, वो कभी भी दो इलेक्ट्रॉन के लिए एक जैसा नहीं हो सकता। इसकी वॉयलेशन किस तरह से, कोई भी एक ऑर्बिटल आपको इस तरह से बना के दिया जाएगा और उसमें एक दो ऐसे तीन इलेक्ट्रॉन दिखा दिए जाएंगे। तो तीन इलेक्ट्रॉन जहाँ भी देख लिया आपने, सिंपल बोलना है पॉलीज की वॉयलेशन चल रही है। उसके बाद होता है ऑफबो प्रिंसिपल। ऑफबो प्रिंसिपल की बात की जाए, P L E ऑफबो प्रिंसिपल की बात की जाए तो ऑफबो प्रिंसिपल क्या बोलता है? ऑफबो प्रिंसिपल ये बोलता है कि इलेक्ट्रॉन सबसे पहले लोवेस्ट एनर्जी लेवल में जाएंगे, that is one S, two S, two P, three S, three P, four S, इस तरह से चलता चला जाएगा। और जब दो ऑफबो प्रिंसिपल के लिए आपके पास जो लोवेस्ट एनर्जी लेवल है उनमें पहले इलेक्ट्रॉन फिल होगा, फिर उसमें हाईएस्ट में इलेक्ट्रॉन फिल होगा आपके पास, ठीक है। तो लोअर एनर्जी लेवल से आपके पास इलेक्ट्रॉन फिल होते हुए कहाँ तक जाएगा, हाईएस्ट एनर्जी लेवल तक, और उसने जो पूरी एक सीक्वेंस दी उस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन फिल होगा। अब इसकी वायलेशन कैसे पहचानोगे? अगर आपको इस तरह से दिखाया कि वन एस है, ठीक है, वन एस के बाद टू पी रख दिया, टू पी के बाद जो है थ्री एस रख दिया, फिर टू एस रख दिया, तो ऑफबो तो क्या बोलता है कि वन एस की एनर्जी सबसे कम है, फिर टू एस की एनर्जी है, फिर टू पी की है, फिर थ्री एस की। तो इधर तो आपने आगे पीछे करके रख दिया, जिसकी एनर्जी कम है उसको पहले लिखना चाहिए था, आपने बाद में लिख दिया, और जिसको बाद में लिखना चाहिए था उसको पहले, तो कौन से रूल की वायलेशन हो गई, ऑफबो की। और हुंड्स रूल क्या बोलता है? हुंड्स रूल ये बोलता है, इसे हम Hund's rule of maximum multiplicity भी कहते हैं। हुंड्स रूल बेसिकली ये कहता है कि जो ऑर्बिटल्स होते हैं ना, उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये फुलफिल्ड होते हैं, फर्स्ट हाफ फिल्ड, पहले कोई भी एक ऑर्बिटल हाफ फिल्ड होगा, then क्या होगा बेटा अब आपके पास फुलफिल्ड हो जाएगा। सही है। एक ऑर्बिटल है, जैसे फॉर एग्जांपल पी का ऑर्बिटल है, पी सबशेल है, उसमें ऑर्बिटल है तीन, तो कोई भी एक आपके पास जो ऑर्बिटल है उसमें इलेक्ट्रॉन्स कैसे फिल होंगे, पहले हाफ फिल then फिर फुल फिल। और अगर कोई सबशेल ऐसा है जिसमें एक से ज़्यादा ऑर्बिटल है तो उसके सारे ऑर्बिटल पहले क्या होंगे, हाफ फिल, then फिर सारे ऑर्बिटल क्या होंगे, फुल फिल। अब इसकी वॉल्यूशन कैसे पहचानोगे, जैसे तुम्हारे पास ये एक ऑर्बिटल दे दिया, इस ऑर्बिटल में यहाँ पर दोनों इलेक्ट्रॉन भर दिए, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन भर दिया, तो पहले तो हाफ फिल होना चाहिए था, इलेक्ट्रॉन एक दो तीन इधर इस तरह से भराने चाहिए थे, वन टू और थ्री। इसने क्या किया, पहले में दो भर दिए फिर दूसरे में एक, तो ये किसकी वॉल्यूशन हो गई, हुंड्स रूल की वॉल्यूशन। समझ आ गई बात? तो इस तरह से आपको वॉयलेशन भी पहचाननी आनी चाहिए और इनके स्टेटमेंट भी याद रहनी चाहिए।
उसके बाद शेप्स भी हमने डिस्कस कर लिया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आती है, क्वांटम थ्योरी हमने डिस्कस किया, उसके बाद इसका जनरल शेप हो गया, principles energy level, sub energy level ये भी हो गया, कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल्स का भी टॉपिक हो गया, photon as a unit of radiation energy ये भी हो गया, discovery of the properties of photon proton ये भी हमारे पास ये टॉपिक कवर हुआ। तो इस तरह से हमारा जो पीएमसी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग एटॉमिक स्ट्रक्चर का जो टॉपिक है ये क्या हो गया कवर। लेकिन आपके पास यहाँ पर एक नंबर है that is called as quantum number, जो कि यहाँ पर लर्निंग ऑब्जेक्टिव में कहीं नहीं दिया हुआ। अब क्वांटम नंबर्स आपको आएगा तो फिर आप क्या कर सकते हो, बकिया इसके हवाले से डिस्कस कर सकते हो। क्वांटम नंबर बड़े सिंपल से चार नंबर्स होते हैं, प्रिंसिपल, एजीमुथल, मैग्नेटिक और स्पिन क्वांटम नंबर, जो कि पेज नंबर 101 पर बड़े अच्छे से लिखे हुए हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आपके पास क्या बताता है? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हमेशा साइज़ ऑफ ऑर्बिटल के बारे में बताता है कि एक साइज़ ऑफ ऑर्बिटल कितना है, और इसको हम एन से लिखते हैं। तो कोई भी एक इलेक्ट्रॉन अगर आपके पास के शेल में होगा तो उसके लिए एन की वैल्यू यानी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू वन होगी, मतलब जो शेल का नंबर होता है उस शेल के अंदर मौजूद इलेक्ट्रॉन्स के लिए भी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर वही होता है। और जो सेकंड शेल था, सही है, सेकंड शेल, उसमें एस और पी सब शेल थे और उसमें टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, आठ। इन आठ के आठ इलेक्ट्रॉन्स के लिए जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होगा वो होगा टू। क्यों? क्योंकि जो शेल के लिए एन की वैल्यू होती है, इस शेल में मौजूद जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन सब के लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू क्या होगी, टू ही होगी। अब ये एटीन इलेक्ट्रॉन जो कि किस शेल के अंदर है, एम शेल में, तो एम शेल के लिए एन की वैल्यू क्या है, थ्री। तो इसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं उन सब के लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, थ्री। एजीमुथल क्वांटम नंबर, अब एजीमुथल क्वांटम नंबर को हम सब्सिडरी क्वांटम नंबर भी कहते हैं और ये शेप ऑफ ऑर्बिटल को एक्सप्लेन करता है। इसको हम एल से लिखते हैं, जो कि अभी हमने बताया कि एस के लिए ज़ीरो होता है, पी के लिए वन, डी के लिए टू और एफ के लिए थ्री होता है। तीसरा क्वांटम नंबर होता है magnetic quantum number. Magnetic quantum number के लिए जो भी एक सबशेल के लिए आपने एल की वैल्यू दी है उसको माइनस से स्टार्ट करके प्लस तक आप जाएंगे। कैसे आप जाएंगे, जैसे कि एस के लिए क्या होगा, ज़ीरो, हाँ एल की वैल्यू, और पी सबशेल के लिए क्या होगा, माइनस वन, ज़ीरो और प्लस वन, क्योंकि एल की वैल्यू पी के लिए वन होती है।
एल की वैल्यू एल की वैल्यू।
डी के लिए एल की वैल्यू क्या होती है, टू, तो minus two comma minus one comma zero comma plus one comma plus two. F के लिए क्या होती है आपके पास, एल की वैल्यू थ्री होती है, तो minus three minus two minus one zero comma plus one comma plus two comma plus three. उसके बाद लास्ट है आपके पास कौन सा quantum number, spin quantum number. Spin quantum number basically electron अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो प्लस हाफ इस तरह से, और अगर इस तरह से इलेक्ट्रॉन मौजूद है तो उसके लिए नेगेटिव हाफ होगा। यहाँ तक बात क्लियर। अब ये इंटर में आपके पास हाइड्रोजन के अंदर जो हीलियम में दोनों इलेक्ट्रॉन हैं उनके लिए चारों क्वांटम नंबर लिखने होते थे, ठीक है।
क्वांटम नंबर्स की मदद से हम बता सकते हैं कि किस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी हायर है, किसकी लोअर है। जैसे कि अगर मैं कह रहा हूँ कि एक एटम है जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है टू, दूसरा है इलेक्ट्रॉन उसके लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है फोर, तो मतलब वो इलेक्ट्रॉन फोर्थ शेल में भरा हुआ है ना, एन की वैल्यू फोर है मतलब वो इलेक्ट्रॉन फोर्थ शेल में है, तो ऑब्वियसली फोर्थ शेल की एनर्जी ज़्यादा होती है फर्स्ट शेल और सेकंड शेल के लिहाज से, तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, हाईली एनर्जेटिक होगा। तो जो आपके पास एमसीक्यू आए उसमें सबसे पहले देखना प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू, कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू क्या है। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू डिफरेंट होगी, उसमें जो सबसे ज़्यादा वैल्यू होगी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के लिए जो भी लिखा होगा एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर जो भी लिखा होगा, तो जिसमें एन की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी वो इलेक्ट्रॉन सबसे ज़्यादा एनर्जाइज होगा। सही है। तो ये होगा बेटा हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर का टॉपिक यहाँ से कंप्लीट। इससे आने वाले एमसीक्यू और जितने भी एस्पेक्ट्स हैं वो हमने यहाँ पर सारे ख़त्म कर लिए, ठीक है।